गुड मॉर्निंग एवरीवन आज की हमारी क्लास वेटनरी क्लिनिकल Medicine की है और हमने काउपॉक्स है जो पिछली क्लास में पढ़ लिया था, आज हम पढ़ेंगे सीप पॉक्स। इसमें आपको डिजीज का नाम और केवल वायरस का नाम याद रखना है कि सीप पॉक्स किस वायरस के कारण होता है। तो सीप पॉक्स उसके वायरस का नाम है वेरियोला ओविना, जिसकी वजह से भेड़ों में सीप पॉक्स नामक रोग होता है। नेक्स्ट आपके गोट पॉक्स। गोट पॉक्स या बकरी का चेचक, जिसके वायरस का नाम है आपके वेरियोला कैप्राजिनस और इसी का अन्य नाम है कैप्रीपॉक्स वायरस, जिसकी वजह से बकरियों में चेचक नामक रोग होता है। नेक्स्ट आपके स्वाइन पॉक्स या सुअर का चेचक रोग, जिसके वायरस का नाम है वेरियोला सुइलाजिनस और स्वाइपॉक्स वायरस, जिसकी वजह से स्वाइन पॉक्स नामक रोग होता है। नेक्स्ट आपके हॉर्स पॉक्स, जिसके वायरस का नाम है वेरियोला इक्वाइन, और वो आपके चाहे गाय हो, चाहे भैंस हो, भेड़, बकरी, घोड़ा, कुत्ता, सुअर, कोई भी पशु हो, जब पशु में एक बार चेचक रोग हो जाता है तो उस पशु में लाइफ टाइम के लिए चेचक की इम्यूनिटी बन जाती है और दोबारा पशु में कभी भी चेचक रोग नहीं होता है। लेकिन उस पशु के शरीर पर चिन्ह या धब्बे जो पाए जाते हैं, जिनके माध्यम से पता लग जाता है कि इस पशु को लाइफ में एक बार चेचक जरूर हुआ है, वो चाहे मनुष्य हो चाहे पशु हो, वो इसके या चिन्ह है जो हमेशा लाइफ टाइम के लिए बने रहते हैं। और इसमें एक सब में ही विशेष लक्षण यही होता है कि पशु के थन व अडर पर लाल लाल दाने उभरते हैं और वो दाने कुछ समय पश्चात फूट जाते हैं। वो कैसे फूटते हैं कि जैसे अपन थन से दूध निकालते हैं तो थनों पर दबाव बनता है, तो उस दबाव के माध्यम से वो छाले फूट जाते हैं। जैसे वो छाले फूटते हैं तो उन छालों के अंदर क्या होता है कि जो सीरस फ्लूइड होता है वो फ्लूइड बाहर निकल जाता है, और वो फ्लूइड बाहर निकलने के कारण क्या होता है कि वो फ्लूइड थन के ऊपर एक स्केब या पपड़ी बना लेता है और कुछ 10 से 15 दिन के अंतर्गत ये पपड़ी है जो सूख जाती है और सूखने के पश्चात वो फफोले या घाव है जो ठीक हो जाता है। अगर नहीं होता है तो आपको वहाँ पे एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन है, वो क्रीम वगैरह नहीं लगानी है, वहाँ पे आपको लिक्विड फॉर्म में लगाना है। तो पोविडोन आयोडीन या बीटाडीन है जो उसके माध्यम से आपको उन फफोलों की छालों की ड्रेसिंग करनी है। ड्रेसिंग करने के पश्चात पशु में आप लॉन्ग एक्टिंग पेनिसिलिन जो है 10 से 20 एम जी पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से I am लगा सकते हैं। और जो भी इफेक्टेड एरिया है वो चाहे पशु का थन है, चाहे अडर है, चाहे जांघ के अंदर की सतह है या पूंछ के नीचे का भाग है, उसको लाल दवा के एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन से वॉश करना चाहिए। और जो भी उन पशु के संपर्क में आने वाला मनुष्य है उनके हाथों को भी लाल दवा के घोल से साफ करना चाहिए ताकि वो रोग एक पशु से दूसरे पशु में नहीं फैले और पशु से मनुष्य में नहीं फैले। ये जो चेचक नामक रोग है, जो एक संक्रामक रोग होता है और इसका संक्रमण है जो रोगी पशु से स्वस्थ पशु में और स्वस्थ पशु से रोगी पशु एवं मनुष्य में हो सकता है। यानी ये संक्रमण से या एक दूसरे के छूने से फैलता है। और इस रोग का फैलाव ऐसे होता है कि इस रोग का फैलाव रोगी पशु के सीधे संपर्क से या उसके इन्फेक्टेड चारा, पानी, बिछौन आदि के संपर्क में आने से, उसके डिस्चार्ज के संपर्क में आने से, दुग्ध दोहन करने वाले ग्वाले के हाथों से या मगर मशीन से दुग्ध दोहन कर रहे हैं तो उस मशीन के माध्यम से भी यह रोग फैल सकता है। तो दोस्तों, ये आपके जो चेचक नामक रोग था वो अपन ने पढ़ लिया, गाय, भैंस, भेड़, बकरी, सुअर, घोड़े सब में पढ़ लिया। अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।